हाँ यार। हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। देखिए खाना पीना हमारा बन चुका है और अभी बर्तन रह गए हैं और बारिश एकदम से आ चुकी है, बहुत तेज़ बारिश होने वाला है। मौसम भी बहुत ख़राब है, थोड़ी बहुत बारिश भी हो रही है। तो अभी दिखाते हैं यहाँ का मौसम। कल और परसों हल्की सी धूप निकली हुई है और बाकी जो है फिर से वैसे ही हो गया है। तो चलते हैं, बहुत ज़्यादा बारिश फिर से आ गई। हाँ यार, ये बारिश न जाने क्या करेगी। चलो आग के पास बैठो, चले।
मम्मा बहुत जिद्दा। मम्मा
दोस्तों आप लोगों के यहाँ मौसम कैसा चल रहा है? हमारे यहाँ तो कुछ इस तरीके की जो है बारिश का मौसम चल रहा है। इस टाइम जनवरी में भी बारिश लगी हुई है और आज है 9 जनवरी। तो इनको रेडी किया था, ये देखिए कैसे <laughs> मुंह बना रहे हैं। इनको रेडी किया था स्कूल जाने के लिए क्योंकि इतने दिनों से जा नहीं रहे थे। और <laughs> हंसी क्यों आ रही है? गुड मॉर्निंग करो।
मम्मा मॉर्निंग गुड मॉर्निंग।
हाँ ऐसे बोलो, पढ़ाई कर रहे हो? सुनाओ। टेबल पढ़ रहे हो ना? टेबल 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 याद हुआ कि नहीं? हम्म टेबल सुनाओ, सुनाओ। क्या है? बहुत मस्ती किए हो आजकल, नानी के यहाँ फिर यहाँ छुट्टी। टेबल सुना दो, टेबल। नहीं, ऐसा नहीं पढ़ते हैं। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, इस तरीके से पढ़ा जाता है। तुम्हारे तरीके से थोड़ी पढ़ा जाता है, याद नहीं करते हो।
और उसके बाद में आ गए हैं बर्तन धुलने और तुरंत नहीं आए थे क्योंकि आप लोगों से जब बात किया था उसके तुरंत बाद नहीं आए थे। यहाँ पर जो है ये है ढाई बजे का टाइम तो इतनी ज़्यादा बारिश कभी धीमे हो रही थी, कभी तेज़ हो जा रही थी। तो फिर ढाई बज गया था आज सुबह के हमारे बर्तन जो है धुलने में और थोड़ा सा वीडियो में भी काम रह गया था तो उसको करने लगे और उसको अपलोडिंग किया था, लेकिन अपलोड होते होते उसको बज गया था साढ़े बारह। क्योंकि जब मौसम कुछ इस तरीके का होता है तो अपलोडिंग में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, बहुत रुक रुक के चलती है। और जब वीडियो अपलोड करते हैं तो उस टाइम कोई वीडियो नहीं शूट होती है। तो इसी वजह से उस बीच बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी तो हम आप लोगों को नहीं शेयर कर पाए हैं, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। और आप लोगों से बातें करते करते हमारे बर्तन भी सारे धुल चुके हैं और जले वाले बर्तन हमने पहले ही धुल के रख दिया था क्योंकि फ़ोन की बैटरी सारी ख़त्म हो गई थी तो फ़ोन चार्जिंग पर लगा रखा था हमने क्योंकि जब बर्तन धुल रहे थे वीडियो अपलोडिंग के बाद में उसको चार्जिंग पर लगा दिया था। जब ज़्यादा टाइम लग जाता है तो फिर बैटरी ख़त्म हो जाती है। तो बर्तन सारे हमारे धुल चुके हैं। और यहाँ पर बाहर आए हैं क्योंकि मम्मी चारा कर रही थी और बाबू इधर घूमने के लिए बाहर जा रहे हैं। बारिश भी हो रही है कीचड़ में, देखिए इधर उधर टहल रहे हैं और बच्चे तो बिल्कुल मानते ही नहीं हैं, घर में रुकते ही नहीं हैं, चाहे बारिश हो या ठंडी हो तो उनको बस खेलना रहता है। तो इनको इतना ज़्यादा देखा जाता है, फिर भी इधर से कहीं पीछे से निकल जाते हैं तो कहीं आगे रोड खरंजे से निकल जाते हैं। तो इनको हम बुला ही रहे थे, खड़े होकर के बुला रहे थे, लेकिन जब तक इनको पकड़ के ना लाओ तो ये आएँगे नहीं। तो ये देखिए अब इधर चले जा रहे हैं। तो अभी भी मौसम इतना ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तो अब चलते हैं शाम की तैयारी करते हैं खाने की, क्योंकि बारिश में तो जल्दी ही सारी तैयारियां करनी पड़ती हैं। तो यहाँ पर जो है मम्मी खेत गई थी जब थोड़ा बारिश कम हुई थी, तो हमारे खेत में नहीं है लेकिन हमारी चाची जी के खेत में है सोया मेथी, तो वहीं से लेकर के आई थी। तो सोया मेथी लेकर के आई थी तो हमने कहा चलो इसको निकाल के सुबह के लिए धुल के रख देते हैं और शाम को जब सारे काम हो जाएंगे खाना वगैरह शाम का, उसके बाद में इसको कट करके रख देंगे। तो सुबह के लिए हमको ज़्यादा जल्दी नहीं होती, इतनी सर्दी में दिक्कत नहीं होती है जब सारी तैयारियां शाम को कर लेते हैं।
दोस्तों आज जो है सुबह के बर्तन हमने अभी धुले हैं, यानी कि तीन बजे, तीन बजे का टाइम है, ये धुल चुके हैं। और उसके बाद में क्योंकि आज सारा दिन जो है बारिश ही हुई है और अभी थोड़ा सा टाइम यानी कि
एक घंटा लगभग हो गया है तब से बंद है। और बाकी जो है इसी वजह से आज की हमारी जो है वीडियो एकदम हो चुकी थी बीरबल की खिचड़ी, जैसे कि वो जा ही नहीं रही थी, अपलोडिंग में इतना लेट किया कि साढ़े बारह बजे पहुंची है आप लोगों के पास।
और यहाँ पर जो है पीसने जा रहे हैं सोंठ, तो आज शाम को बनाने वाले हैं सोंठ के चावल, क्योंकि सर्दियों में यदि सर्दियों से बचना है तो घर में घरेलू उपचार जो है यही होते हैं बस सर्दियों से बचने के लिए, जैसे सोंठ की चावल हुए और हरीरा वगैरह हुआ, सोंठ के लड्डू हुए, तो यही सारी चीज़ें खा करके सर्दियों से बचा जा सकता है। बच्चों और घर वालों को भी बचाया जा सकता है, क्योंकि बाहर काम पर जाते हैं या घर में भी काम बहुत सारे होते हैं, क्योंकि जब गाँव में हैं तो पशु वगैरह तो होते ही हैं। तो इस वजह से तो हमने सोचा चलो इतनी ज़्यादा ठंडी हो रही है, बारिश भी हो रही, बारिश और सर्दियों में जब बारिश होती है तो उसका तो आप लोग समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा ठंडी होती होगी। जब बारिश सर्दियों में बारिश होने लगती है तब कितनी ज़्यादा ठंडी होती होगी। तो बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है यहाँ पर। और उसके बाद में हम यहाँ पर जो है अब सोंठ को कूट लिया है और धुल के उसके बाद में इसको पीस के रख लेंगे। सोंठ को पीसने में थोड़ा सा टाइम लगता है और इसको पानी डाल डाल के पीसेंगे तो जल्दी पीस जाएगी, नहीं तो थोड़ा सा टाइम लगता है। और वैसे भी गीली ही हमको पीसना है। तो सोंठ हमारी पिस चुकी है और अब जो है हमने इधर बादाम और काजू थोड़े भिगो दिए थे तो इनको पीस लेंगे। तो ज़्यादा भिगोए नहीं थे क्योंकि हम थोड़े से काट के डालेंगे, क्योंकि इसमें ग्रेवी तो हमको बनानी नहीं है, तो चावल ही बनाने इस वजह से थोड़े से ही पीस लिए हैं, तो इनको पीस के रख लिया है। और उसके बाद में इसको धुल के, क्योंकि काफ़ी जो है दांतों में सिल के दांतों में भर जाता है, तो उसको भी धुल के इसी में कर लेंगे। और फिर आ गए हैं इधर, तो जला दिया है चूल्हा, चूल्हा हमारा अच्छे से जल रहा है। फिर रख दिया है इस पर कढ़ाई, और कढ़ाई सूख जाती है उसके बाद में सरसों के तेल में बनाएंगे। और इधर जो है थोड़े से ड्राई फ्रूट निकाल लेते हैं जो कट करने वाले होंगे, इनको भी कट कर लेंगे। और इधर जो है एक बादाम बाबू को दे दिया है सर्दियों में, क्योंकि तो ये कह रहे हैं मम्मा काट दो, और इसको हम कट करने लगे तब तक दूसरी उठा के इन्होंने खा लिया है। और इधर कढ़ाई हमारी सूख चुकी है तो इसमें डालेंगे तेल। और तेल गरम हो चुका है तो सबसे पहले पकाएंगे इसमें सोंठ। इसको सोंठ को पकाने भी पकाने में भी काफ़ी टाइम लगता है, तो इसको धीरे धीरे धीमी आंच में पकाएंगे, तभी जो है सोंधे सोंधे चावल हमारे बन के तैयार होंगे। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और उधर हमारी सोंठ जो है पक रही है। हल्दी जो है इसको घोल बना लेंगे, क्योंकि
ये हमने पीसी नहीं थी, क्योंकि पीसी हुई थी तो हमने कहा चलो पीसी ही डाल देंगे। तो इसका घोल बना करके डाल दिया है और इसको भी थोड़ा टाइम लगेगा भूनने में। और उसके बाद में जो हमने काजू बादाम पीसे थे इनका जो है घोल डाल दिया है। इसको थोड़ी देर भून लेंगे और ये देखिए मसाले सारे हमारे पक चुके हैं और इसमें जो है धुलकी चावल रख लिया था तो ये डाल दिया है। इनको थोड़ी देर कलहारेंगे, इस तरीके से फ्राई करेंगे, उसके बाद में डालेंगे पानी, तो इनको भी मिला लेंगे अच्छे से। तो 10 मिनट के लिए हमने इनको पका लिया था, यानी कलहार लिया था, उसके बाद में डाल दिया है पानी और ये पानी पकने भर के लिए डाल दिया है। और हमने डाले हैं नए चावल, तो नए चावल की जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इधर जो है चावल हमारे पक रहे हैं और बीच-बीच में इनको चलाते भी जाएंगे और साथ में ड्राई फ्रूट जो हमको कट करने वाले होंगे उनको कट कर लेंगे। तो इधर जो है मखाने को काट लेंगे और बादाम को भी, और नारियल का जो है भूरा रखा हुआ है तो उसको डाल देंगे। वैसे कट कर नारियल भी था लेकिन उसको टाइम लगता घिसने में, इस वजह से नारियल का भूरा रखा था तो उसको डाल देंगे। और फिर ये इधर जो है ले आए हैं गुड़, तो इसको फोड़ के थोड़ा सा डिब्बे में भी भर देंगे क्योंकि इसी से चाय बनती है। तो सुबह फिर हमको नहीं, इस डिब्बे का ख़त्म हो चुका है तो इसमें कट करके छोटे-छोटे टुकड़े रख देंगे ताकि चाय बनाने में आराम हो जाती। बस वैसे ही उठा के डाल दो। और यहाँ पर गुड़ पहले इसमें डाल देते हैं तो ये हमारे अध पके हो चुके हैं, यानी पूरी तरीके से नहीं पके हैं। तब इसमें हम डालेंगे गुड़, क्योंकि गुड़ पहले डालने से चावल थोड़ा पकने में टाइम लगता है, इस वजह से बाद में डालेंगे। तो यहाँ पर डाल दिया है और इसको इस तरीके से बंद कर देंगे तो अभी घुल जाएगा। और इधर जो है हमने पानी थोड़ा सा गर्म किया था बाबू के लिए, तो इस नाना वाली शीशी में भर के रख देंगे क्योंकि नाना के लिए छोटी लाई गई थी। नाना ने कहा ये बड़ी जो है वज़न है, तो उनको इससे छोटी भी लाई गई थी, तो वो छोटी वाली नाना लेकर के गए हैं। और कुछ बहनें हमारी पूछती हैं कि आपके नाना जी नहीं दिखते हैं, शायद वो डेली के वीडियो ना देखती हूँ, इस वजह से उन्होंने पूछा है। तो हमारी नाना जी जो है मौसी के घर पे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ धूप कहीं नहीं मिल पा रही थी, इस वजह से नाना जी जो है मौसी के घर पर हैं। और जैसे ही धूप निकलेगी तब फिर बुला लिया जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए ड्राई फ्रूट भी हमने डाल दिए हैं। तो थोड़े से जो है काजू बादाम मखाने, और इसमें तो ड्राई फ्रूट चाहे जितने हों तो सभी चीज़ें अपने मनपसंद के डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे पास जितनी चीज़ें थी वो हमने डाल दिया है। और इधर बाहर जल रही है आग, तो गर्मा गर्म लगाएंगे थाली, तो ये सभी लोग खाएंगे बाहर। उसके बाद में गरम गरम जो है हम भी खा लेंगे। फिर जो है खाने में बनाया था दाल चावल, और ज़्यादातर दाल ही शाम को बनती है हमारे यहाँ। तो यहाँ पर थोड़े से थाली में काजू और बादाम वगैरह डाल देंगे, तो ये खाने में भी जैसे पड़ते हैं तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पर रेडी हो चुकी है हमारी थाली। तो दोस्तों ये रेसिपी आप लोगों को हमारी कैसी लगी वैसे ये हमारे गांव में इसको तरन भी बोला जाता है और आप लोगों के यहाँ इसको क्या कहते हैं, वैसे हर जगह बनाई जाती होगी और बनाने के सिर्फ तरीके अलग-अलग होते हैं। तो यहाँ पर जो है बाहर अंकित और इनके डैडी को दे दिया है और मम्मी से कहा तो मम्मी ने कहा पहले खाना खाएंगे क्योंकि ये अभी गर्म है तो गर्म भी रहेगी और जो है खाना पहले का यानी इसके पहले बनाया था तो वो ठंडा हो जाएगा, तो खाना खा लेते हैं उसके बाद में खाएंगे। तो इन सभी लोगों ने खा लिया था। फिर मम्मी इधर खाना खा रही हैं, मम्मी के लिए भी इधर ले आए हैं सोंठ के चावल और हम भी अपने लिए ला ले आए हैं और खा लेंगे गर्मा गर्म। उसके बाद में जो है बाकी के काम करेंगे। और खाने में शाम को बनाया था दाल रोटी चावल, और ज़्यादातर हमारे यहाँ दाल ही शाम को बनती है अक्सर। और धुआं बहुत ज़्यादा लग रहा था तो खाने के बाद में आ गए हैं तो बर्तन धुल लेते हैं खाए हुए। उसके बाद में जो है चूल्हा भी ठंडा हो चुका है तो उसकी पुताई कर देंगे। और यहाँ पर लगभग में डेढ़ घंटे हो चुका है क्योंकि सोया मेथी भी कट करके इसी बीच हमने रख दिया था सुबह के लिए और बाकी के सारे काम थे जो हमने सुबह के लिए करके रख लिया क्योंकि बर्तन धुलना, खाना खाना, उसके बाद में जो है हाथ वगैरह भी सेका था, तब आए हैं यहाँ पर। और लहसुन वगैरह यानी सुबह की सारी तैयारियाँ हमने करके रख लिया है। और तो यहाँ पर चूल्हा ठंडा हो चुका है तो इसकी कर देंगे पुताई। और पुताई करने के बाद में जो है फिर वीडियो एडिट करनी है और अपने थोड़ा पेट की सिकाई भी करनी है क्योंकि हमारे पेट में सर्दी लग गई है तो उसकी सिकाई भी करनी है क्योंकि दर्द करता रहता है। और एक हमारी बहन ने कहा था कि आप जो है सॉक्स पहनती हो किचन में गंदे नहीं होते हैं, तो गंदे बहन अगर पहने जाएंगे तो गंदे वैसे भी होंगे और किचन में गंदे तो होते ही रहते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को आज का हमारा यह वीडियो कैसा लगा, यदि पसंद आ गया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे न्यू आए हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट भी कर ले। तो यहाँ पर राखी हमने भर लिया है, उसके बाद में कर लेते हैं पुताई। तो पुताई बस नीचे नीचे ही चूल्हे की ही करेंगे, थोड़ी कर लेंगे क्योंकि अभी तो हमारी किचन चमक ही रही है। और आज पुताई कर लेंगे, फिर जो है कल जब इसकी पुताई करेंगे तो पूरी करेंगे, जैसी गंदी होगी वैसा कर लेंगे। वैसे जब कोयले के बर्तन यानी काले हो जाते हैं तो पन्नी वगैरह ना रखो तो जल्दी गंदे हो जाते हैं, यानी काला लग जाता है कोयला। और नहीं तो फिर अगर कुछ रख लो पन्नी वगैरह तो फिर गंदे नहीं होते हैं, गंदा नहीं होता है और थोड़ा ही गंदा होता है। तो आज का हमारा यह वीडियो कैसा लगा और आप लोगों को हमारी ये रेसिपी कैसी लगी सर्दियों से बचने के लिए, तो ये भी कमेंट करके ज़रूर बता देना। और वीडियो पसंद आ गया हो तो जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो फिर से कह रहे हैं एक बार लाइक ज़रूर कर लेना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। बहुत सारे लोग हैं जो लाइक नहीं करते हैं, देख लेते हैं पर लाइक नहीं करते इतनी सर्दियों में।
और वीडियो बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पर पुताई भी हमारी हो चुकी है और इसी के साथ वीडियो करते हैं समाप्त। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और भगवान से हम यही प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। तो दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।